आज में कि देख सकते हुआ हमारी 12 किलो मेंटर क्रोस कंट्री त ही जो जूनियर क्या चोटे बच्चे थे 8 किलो मेंटर क्रोस कंट्री थी और बाखी सब कि 12 क्रोस कंट्री ओग बगा ड़ों की क्योंकि बजोंग को 10 पैस अ कhet वाँ में रहुद सीójा बारा किलो देखे और अगर हमारी जो ट्रेनिंग है और हमारा जो ग्रूप है चोट चोटे बच्चे अगर यह ट्रेनिंग आपको पसंद आई हो तो ज्यादा ज्यादा वीडियो को लाइक कर दें और शेयर करने में बिल्कुल भी खुन जूसी ना करें अगर आप चैनल पे ने हो सब्स सेकंड्स किलोमेटर गया है आप देख सकते हो च्यार मिंट का गया है यह था अपना पहला गुरूप और सेकंड्स गृूप अभी जिनकीचार बीच से है वो आरहा है यह फरस्ट गृूप है इसका दूसा किलोमेटर पीनीश ओन लेगए तीन बावन यह थोड़ा सा फास्ट गया है जो किलोमेटर है 322 का और सेकंड्स गृूप इसके पीछे आरहा है जिनकी थोड़ी सी पे रहेगी तो इसे साथ में है थर्ड ग्रूब भी साथ में है तोड़ा फास्ट कर लो इसको यह फास्ट ग्रूब में जिनकी प्रेस तीन-पचास क्यास पास चल रहेगी प्रेस्ट ग्रूब की पांच किलो मिन्टर कपलीट हो गई है आप देख सकते हो जो इनका पांच किलो की मिन्ट गया है वो तीन मिन्ट उनसा सेकंड का गया है और अभी हम जो दिल्ली में मुंडेडा गाम के पास है अब डाउन क्योंकि इसमें क्रोस कंट्री में असी परसेंट यह फेड लगाना डाउन यह बच्छे थर्ड ग्रूप के अभी छे किलोमेटर पर यह टरन लेंगे वापिस कि डाउन चलजब तललल साबाश अचा कि अधिक इस्वाद आपको सकते हो आठ किलोमेटर हो चुकिए उसके बाद देख सकते हो आठ किलोमेटर हो चुकिए फस्ट गृप के आप देख सकते हो कोपी अच्छी फेस लेके तल रहे अभी तीन तीस तक ले आना आगे सी किलोमेटर दो भी है कि आदि अब देख सकते हो औह यह दो किलोमेटर तीन अठाइस का गया अगयी तर धोफॉ सिह कि नो किलोमेटर ओचुक है आप देख सकते हो फर्स्ट गुरूप के कुछ बच्चे आगे चल रहे हैं इसके बाद है शेकंड गूरूप है उसके बाद थारड गूरूप तो इल्गा के जो पेश चल रही है तीन-तीस सब से आगे मूं केश सर्स्री गगानगरी में जो इसके बाद परबराकर, बिहार आप시त Свैनले के। काफी अच्छी पेस चल रही है आप देख सकते हैं आपको देखने में काफी इनकी जो रणिंग एकसर है काफी इजी लगता होगा पर जो यह पेस चल रही है यह 3-30 से चल रही है लाँस्ट में मैं आपके सास्थ सारी किलो मेटर सेयर करूंगो लाइस्ट तक हमारी वीडियो तक जुडे रहे और यसके बाद में कुछ क्रोस कंट्री के जो टिप्स हैं क्रोस कंट्री कैसे लगाए आप वह टिप्स भी मैं आपको बताऊंगो इसमें च्यार लड़के राधस्तान के एक वियार से है और एक हर्याना से इसके बाद फस्ट गुरूप के कुछ बच्चे पीछे चल रहे हैं और उसके बाद सेकंड गुरूप चल रहा है और सबसे लाष्ट फिर कीछा आ रहा है jako थडर से का अधिर खूहर भाद ँम स्वैस्तान के यह थाधस कंडूप और था थे ओत्यों की आर्ट किलो मेटर कोी थी इसके बाद में और आपको क्रोस कंट्री के से लगाए जो विगिनर आथलिट है जिनों ने अभी गेम शुरू किये तो उनको मैं कुछ टिप्स दूंगा क्रोस कंट्री के मुकेश को मेरे पास आये हुए दो मेने हुए है यह सिरी गगान नगर दिश्टिक राजस्तान से है काफी अच्छा कर रहा है सीनियर गुरूप के साथ कि यह विगनर अथलीट है और काफी दो मेनों में इसने काफी इंप्रूमेंट किया चल गुरूप को जल्दी कवर कर ले वापिस काफी अच्छी पेस मेंटन करके चाल रहे है प्रष्ट गुरूप और आप यह देख सकते हो यह खेत दिल्ली और हर्याना बाउन्डरी भी है इसके बाद तीन किलोमेटर बाद हर्याना शूरू हो जाता है हर्याना का जो जंजर डिस्टिक है गो शूरू हो जाता है देरे देरे तेस जो है फास्ट होती जा रही है सुधेव जो हनुमानगड डिस्टिक्स राजस्तान से है इसको भी मेरे पास आई हुए इसका भी काफी इंग्रूमेंट है यह 800 मेटर करता है 800 मेटर इसने एक चपन के अपनी ब्हेस्ट लगाई थी और बोडी में इंडोरेंस भी अच्छा है और आने के बाद काफी इसने इंग्रूमेंट भी किया है और यह अपना किलोमेटर फिनीस हो गया है यह किलोमेटर गया है तीन मिन्ट दस सेकंड का गया है चल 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 कावर कर लेए आप इस सोड मत बस लाश्ट किलोमेटर तो बचा है ना लाश्ट किलोमेटर बता है बस आप छोड़ना नहीं है बेस तो जाएगी तेरी किलोमेटर अच्छोड मत ग्रूप को मत चौड़ एक जटका देखे वापिस कवर करें इसको ग्रूप को वापिस तो यह अपना फर्ट ग्रूप है इसमें पीछे बच्छे आ रहे हैं तो अमार सकत लाश्ट तक दुड़े ने मैं सब का टाइमिंग भी आपके साथ सेयर करूँगा जो इनका टाइमिंग है इससे पहले जो छोटे बच्छों का ग्रूप था उनका फिनिस हो गया है कापी अच्छी पेस मैंटन करके चल रहे हैं सोड मत अलका सा फास्ट कर लो तो यह इनकी फिनिस है बारा किलोमेटर का जो टाइमिंग है मैं आपके साथ सेयर करूँगा ट्रिली झापर ट्रिली जोपन रड़ी अप इन आवन रड़ी अप तनी इनके तीन वी खितनी अई उनतीस डाउन बेस्ट होगी रड़ी ना प्यार मेरे को टाइम भी दे नहोंता है ना एक मुट तो मालीस चालीस रेडी अप तो ये इनका बारा किलो मुट्र का टाइम था ये सकते हो डाउन समालीस पचास समालीस तरेपन समालीस पीचपन रेडी अप डाउन कितने पचिस उनतीस तेईस तेईस तेडी बेस्ट हो गई कितने लगी समालीस पचास ठीक कितने थी आकर स्वेल दो हुआता ङनीं तो है दो इस तो पर दो आद नहीं डाउन डाइस चीक और इसमें उपर जाता है ना तो हाट रेट आती है बार-बार अभी सेकंड क्रेप के कुछ बच्चे हैं वो भी आ रहे हैं इसके बाद में थर्ड रूप के कुछ दो बच्चे हैं वो आएंगे तेरस नहीं बोल रहा है आप देश सकते हो थर्ड ग्रूप के मनीस प्लागर दोर्याना से हैं और सुनील है जो यूपी से है इन्होंने फिनिस किया 47 मिंट 10 सेकंड रेड़ी अप फिनिस होने के बाद इनकी हार्ट एट चेक होती है ताकि इनका पता चले कि इनका कितना अपहेड लगा था डाउन 23 24 बीस काफी सर्दी भी है आज और दूंद भी काफी है 43 45 का सबस्ते है तेरी कितने की लगी कितने की पेस होगे तेरी कितने की पेस होगे ठीक लगा दिया तो उन्हें कितने की लगाई आने के बाद वैस्ट कर दी ठीक देर देर हो जाएगा अधि कि बाकी के बच्चे भी आ रहे है तो आपको दिखाएंगे इसके साथ मैं इतने भी किलो मेटर है दिन का टाइमिंग था अलग अलग मैं उनका के साथ सेयर करूंगा हर तालिस त्रियालिस रेड़ी अप डाउन वैस्ट हुई है या फिर नहीं तो आज सेयर करते हैं सबसे पहले कौन सा किलो मेटर कितने का गया था यह 12 किलो मेटर पूरी नहीं थी 11 किलो मेटर और 800 मेटर हुई है जिसका टोटल टाइम 43 मिंट और 12 सेकंड रहा है आप देख सकते हो जो हार्ट रेट मेक्सिमम गई है 180 गई है और जो एवरेज रही है वो 160 है और अब आपने चलते हैं लेप पर कि कौन सा किलो मेटर कितने का गया तो सबसे पहले मैं बता दूँ पहला किलो मेटर था 3 51 का उसके बाद में 3 52 का 3 57 का चोथा किलो मेटर 3 49 का पांच मां 3 58 का और 6 किलो मेटर 3 57 का सातमा किलोमेटर तीन ब्यानिस का आटमा किलोमेटर फिर तीन च्यालिस का नॉमा किलोमेटर तीन तेतिस का दसमा किलोमेटर तीन कतिस का और जो ग्यारमा किलोमेटर है तीन उनिस का गिया है लास्ट का जो है दो सेंतिस का गिया है इसमें 200 मिटर कम थी लास्ट किलो मिटर में तो ये था अपना लेप और अपने हार्टेट पर बात करें तो अब देख सकती हो कि 23 मिंट और 15 सेकंड पर हार्टेट थोड़ा अब हुआ था बाकी एवरिज जो रही है 160 ही रही है इसके बाद जितने भी खिलाड़ी थे उनसे सभी से मिलाता हूँ तो ये था हमारा ट्रेंणिंग सेशन